Welcome friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे Tribulus Terrestris के बारे में। इसको हिंदी में Gokhru या Gokhshura भी कहते हैं। Tribulus एक herbal plant है जिसके बहुत सारे supplements market में अवेलेबल हैं। ये आपको पाउडर, टैबलेट्स और कैप्सूल फॉर्म से मिल जाएगा। सप्लीमेंट कंपनीज कहती हैं कि Tribulus आपका testosterone लेवल इंक्रीज़ करता है, मसल्स का साइज़ इंक्रीज़ करता है और आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ को भी इम्प्रूव करता है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या सच में Tribulus या Gokhshura असरदार है या नहीं, या फिर ये सब कंपनीज मिलकर आपको बेवकूफ़ बना रही हैं। तो पहले बात करते हैं Tribulus Terrestris क्या है। ये एक कैल्ट्रॉप फैमिली का herbal plant है। ये गर्म और खुश्क एरियाज़ में ज़्यादा होता है। ये दो से तीन फीट तक ऊंचा हो सकता है और इसके पीले फूल होते हैं। इसका फल दिखने में एक कांटे जैसा होता है और ये इतना तेज़ होता है कि चप्पल और शूज़ के अंदर से आर पार हो सकता है और पैरों में लग सकता है। ये चाइनीज़ और इंडियन मेडिसिन में सैकड़ों सालों से यूज़ किया जा रहा है। पुराने समय से इसका यूज़ सेक्स पावर को इंक्रीज़ करने के लिए किया जा रहा है और इसलिए ये bodybuilding और अदर गेम्स में भी यूज़ किया जाने लगा है। अब बात करते हैं Tribulus के supplements के बारे में। ऑलमोस्ट सभी सप्लीमेंट कंपनीज Tribulus supplement तैयार कर रही हैं, जैसे Himalaya, Now, Muscle Tech, Health Kart, Optimum Nutrition. अगर आप इन सभी supplements का लेवल चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कंपनीज आपसे बेसिकली तीन प्रॉमिस करती हैं: libido और erection को इम्प्रूव करना, testosterone और hormone का लेवल इंक्रीज करना, स्ट्रेंथ और मसल मास गेन करने में हेल्प करना। अब एक एक करके हम इन तीनों प्रोमिसेस के पीछे जो फैक्ट्स हैं उनको हम चेक करेंगे। तो पहले बात करते हैं libido एंड erection के बारे में। दो ऐसी स्टडीज़ हैं जिनसे ये पता चलता है कि Tribulus libido इंक्रीज करने में और erection में सपोर्ट करता है, लेकिन ये दोनों ही स्टडीज़ एनिमल्स पर की गई हैं। ये दोनों स्टडीज़ 2002 में और 2003 में रैट्स पर की गई थी। रैट्स के केस में देखा गया कि Tribulus एंड्रोजन लेवल्स को इंक्रीज करता है, लेकिन ह्यूमंस के केस में जो भी स्टडीज़ की गई हैं वो सभी फेल हो गई हैं। ह्यूमंस के केस में Tribulus का कोई भी असर देखने को नहीं मिला है। तो इन स्टडीज़ के बेस पर हम कह सकते हैं कि libido एंड erection के केस में Tribulus रैट्स पर काम करता है, लेकिन ह्यूमंस पर, इंसानों पर काम नहीं करता। अब बात करते हैं testosterone और hormone इंक्रीज करने के केस में। 2008 में एनिमल्स पर एक स्टडी की गई थी। इस स्टडी में रैबिट्स और रैट्स को आठ हफ्तों तक Tribulus दिया गया, जिससे उनका एंड्रोजन लेवल 25 से 52% तक इंक्रीज हुआ। तो हम कह सकते हैं कि रैट्स और रैबिट्स के केस में Tribulus testosterone इंक्रीज करने में इफेक्टिव है, लेकिन ह्यूमंस के केस में ऐसा रिजल्ट देखने को नहीं मिला है। 2005 में ह्यूमंस पर एक स्टडी की गई थी जिसमें 21 हेल्दी यंग पर्सन्स को लिया गया था। उन्हें 20 mg और 10 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से रोज़ चार हफ्ते तक Tribulus दिया गया।
स्टडी से पहले, बीच में और बाद में लगातार उनका हार्मोन लेवल चेक किया गया। फाइनली इस स्टडी से ये पता चला कि ट्रिबुलस हार्मोन्स को इंक्रीज करने में इफेक्टिव नहीं है। इस स्टडी से ये कंफर्म होता है कि ट्रिबुलस का testosterone पर कोई भी इफेक्ट नहीं है। अब बात करते हैं स्ट्रेंथ और मसल मास के बारे में। 2007 में एक स्टडी की गई थी। इस स्टडी में 22 ऑस्ट्रेलियन रग्बी प्लेयर्स को लिया गया था। इन प्लेयर्स के 11-11 के दो ग्रुप्स बनाए गए थे। एक ग्रुप को साढ़े चार सौ M G Tribulus extract capsule की फॉर्म में रोज़ दिया गया और दूसरे ग्रुप को डमी कैप्सूल्स दिए गए। पाँच हफ्ते तक स्टडी चली। इस स्टडी में ये पता चला कि ट्रिबुलस लेने वाले प्लेयर्स और ट्रिबुलस ना लेने वाले प्लेयर्स के बीच में कोई भी फ़र्क नहीं है। It means पाँच हफ्ते की ट्रेनिंग के बाद सबका रिजल्ट सेम था। जिन्होंने ट्रिबुलस लिया उनका भी रिजल्ट वही था और जिन्होंने ट्रिबुलस नहीं लिया उनका भी रिजल्ट वही था। तो इस स्टडी से पता चलता है कि ट्रिबुलस का स्ट्रेंथ और मसल साइज पर कोई भी असर नहीं है। साल 2000 में एक स्टडी की गई थी। इस स्टडी में 15 ट्रेंड पर्सन्स को लिया गया था। उन्हें 3.2 mg पर kg of body weight per day के हिसाब से ट्रिबुलस दिया गया। ये स्टडी आठ हफ्तों की थी। आठ हफ्तों की ट्रेनिंग से पहले और बाद में मसल साइज चेक किया गया। ना ही स्ट्रेंथ में कोई फ़र्क था, ना ही मसल साइज में कोई फ़र्क था। इस स्टडी से भी ये पता चलता है कि ट्रिबुलस का स्ट्रेंथ और मसल मास पर कोई भी इफेक्ट नहीं है। तो ये बात साफ है कि अब तक जो भी स्टडीज़ की गई हैं उनके बेस पर हम कह सकते हैं कि ट्रिबुलस का कोई बेनिफिट नहीं है। Tribulus libido and erection के लिए, testosterone को बूस्ट करने के लिए और स्ट्रेंथ एंड मसल साइज के लिए इफेक्टिव नहीं है। इसका कोई असर नहीं है। तो ये जो भी कंपनीज हैं ये सब अपने प्रॉफिट के लिए आपको बेवकूफ़ बना रही हैं। अब मैं आपको बुल्गारियन वेटलिफ्टिंग टीम के एक केस के बारे में बताता हूँ जिससे आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा। ट्रिबुलस सबसे पहले बुल्गारिया में प्रमोट किया गया था। ये बात है 1970 की, जब ट्रिबेस्टन के नाम से एक Tribulus supplement लॉन्च किया गया था और सबको ये कहा गया था कि बुल्गारियन वेटलिफ्टर्स इस supplement का यूज़ करते हैं। एक टाइम था जब Bulgarian weightlifters world champion थे, लेकिन धीरे धीरे साइंस ने प्रोग्रेस किया और एंटी डोपिंग ज़्यादा एक्यूरेट हो गई। It means किस प्लेयर ने स्टीरॉयड का यूज़ किया है या इलीगल ड्रग्स का यूज़ किया है, ज़्यादा अच्छे से पकड़ में आने लगा। फिर पता चला कि बुल्गारियन वेटलिफ्टर्स अपनी स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के लिए इलीगल ड्रग्स का, स्टीरॉइड्स का यूज़ कर रहे हैं। बुल्गारियन वेटलिफ्टिंग टीम के 11 मेंबर्स को डोपिंग के केस में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, गेम से बाहर कर दिया गया। और बाद में 2008 में और 2016 में जो ओलंपिक गेम्स होने थे उसमें भी बुल्गारियन वेटलिफ्टिंग टीम को निकाल दिया गया था।
ऐसा ही एक केस और है जिसमें नॉर्वन वेटलिफ्टर स्टीयन ग्रिमसेथ को ओलंपिक गेम से ठीक पहले डोपिंग के केस में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। एक्चुअल में हुआ क्या था, वो जो supplement यूज़ कर रहे थे उस supplement में एक इलीगल ड्रग ऐड किया गया था। सिंपल वर्ड्स में कहें तो उसमें स्टीरॉयड ऐड था। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि Tribulus जैसे supplements जो इफेक्टिव नहीं हैं, कंपनीज उनमें कुछ स्टीरॉइड्स या इलीगल ड्रग्स ऐड कर देती है जो बॉटल पर नहीं लिखे जाते। इसलिए Tribulus यूज़ करने वाले पर्सन को लगता है कि ये इफेक्टिव है, लेकिन रियल में इफेक्टिव नहीं होता है। AIS, जिसका पूरा नाम है ऑस्ट्रेलियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट, उनका एक स्पोर्ट्स supplements प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ियों के लिए बनाया गया है। इस प्रोग्राम में ये मेंशन किया गया है कि कौन से supplements यूज़ करने हैं और उनको कैसे यूज़ करना है। AIS ने Tribulus और दूसरे जितने भी testosterone booster हैं उनको ग्रुप डी में रखा है। ग्रुप डी में वो supplements रखे जाते हैं जो बैंड हैं या फिर जिनमें स्टीरॉयड मिले होने का सबसे ज़्यादा रिस्क होता है, क्योंकि Tribulus और दूसरे जितने भी testosterone booster हैं उनमें स्टीरॉइड्स मिले होने के बहुत ज़्यादा केसेस सामने आ चुके हैं। तो AIS ने अपने प्लेयर्स को कहा है कि वो इन सब का यूज़ ना करें। Tribulus यूज़ करने वाले एथलीट्स डोपिंग में फंस जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Tribulus में ऐसा कुछ है जो आपकी डोपिंग प्रोफाइल को पॉजिटिव कर देता है। साल 2000 में और 2008 में दो रिसर्चेस की गई थी जिनमें प्रूव हुआ था कि Tribulus लेने से डोपिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है। प्रॉब्लम तब होती है जब Tribulus supplements में कुछ ऐड किया गया हो, और Tribulus supplements में स्टीरॉइड्स ऐड करने के बहुत ज़्यादा केसेस सामने आ चुके हैं। अब बात करते हैं डोज और side effects के बारे में। Tribulus की कोई भी डोज अभी तक एस्टेब्लिश नहीं की गई है, लेकिन कंपनीज इनको बनाती है वो 500 mg से 1500 mg per day recommend करती हैं। अगर side effects की बात करें तो Tribulus को side effects के लिए सिर्फ एनिमल्स पर चेक किया गया है। बहुत ज़्यादा मात्रा में Tribulus का यूज़ किया जाए तो हार्ट, लीवर और किडनी डैमेज हो सकते हैं, लेकिन Tribulus supplements का ह्यूमंस पर अभी तक कोई भी साइड इफेक्ट नज़र नहीं आया है। तो आप कह सकते हैं कि Tribulus supplement सेफ है। लेकिन अगर आपको डायबिटीज़ है और आप डायबिटीज़ के लिए कोई भी मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं तो आपको Tribulus यूज़ नहीं करना चाहिए। ये आपके लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अब बात करते हैं कंक्लूज़न के बारे में। तो अभी तक जो भी रिसर्चेस की गई है उनके बेस पर हम कह सकते हैं कि Tribulus हमारे किसी भी काम का नहीं है। एनिमल्स पर कुछ पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिले हैं, लेकिन ह्यूमंस को इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। और जो लोग कहते हैं कि Tribulus से उन्हें कोई फ़ायदा हुआ है, इसके पीछे चार रीज़न हैं। पहला रीज़न है प्लेसिबो इफेक्ट। Tribulus की बहुत ज़्यादा मार्केटिंग की जाती है, इसलिए इसे लेने वाले को लगता है कि वो कुछ अच्छी चीज़ खा रहा है, अच्छी चीज़ ले रहा है।
जिससे उसे कोई फ़ायदा होगा और इसी वजह से उसको लगने लगता है कि उसको फ़ायदा हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा रीज़न है स्टीरॉइड्स ऐड करना। कंपनीज इन Tribulus supplements में स्टीरॉइड्स ऐड कर देती है जो बॉटल पर मेंशन नहीं होते, तो जो रिजल्ट आ रहा होता है वो स्टीरॉइड्स की वजह से आता है, ना कि Tribulus की वजह से। तीसरा रीज़न है लैक ऑफ ऑब्जर्वेशन। आम लोग जो Tribulus लेते हैं उनकी डाइट फिक्स नहीं होती, उनका वर्कआउट फिक्स नहीं होता, उनके पास उनकी स्ट्रेंथ, मसल साइज और एंड्योरेंस को चेक करने का कोई सही तरीका नहीं होता। इसी वजह से उनको पता ही नहीं चलता कि कौन से supplement काम कर रहा है और कौन सा supplement काम नहीं कर रहा है। चौथा रीज़न है मार्केटिंग। जो कंपनीज Tribulus बनाती है वो कुछ models, websites, YouTubers, body builders, magazines को पैसे देते हैं और ये सब लोग पैसे लेकर Tribulus की ऐड करते हैं। तो मेरी आपको एडवाइस ये है कि आप अपना पैसा इन फालतू के supplements पर वेस्ट मत कीजिए। आप सिर्फ वही supplements लीजिए जो आपके लिए काम करते हैं। testosterone बूस्ट करने के लिए जो नेचुरल मेथड्स हैं वो मैं आपको एक अलग से वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.